नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडिया की बहुत से देशों के साथ अब मैत्रीपूर्ण संबंध हो रहे हैं, वो पहले थे उससे भी आगे बढ़ रहे हैं। ऐसा ही दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के साथ भी हो रहा है और दोस्तों डिफेंस कोऑपरेशन भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। किस तरह से China को टेकल करने में ऑस्ट्रेलिया हमारी मदद कर रहा है और किस तरह से इंडिया ऑस्ट्रेलिया का ये गठबंधन बहुत आगे बढ़ सकता है, आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का जो रिलेशन है वो बहुत आगे बढ़ रहा है, स्पेशली दोस्तों कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के जरिए, और इतने एग्रीमेंट साइन हो रहे हैं और ऐसे पैक्ट साइन हो रहे हैं जिससे दोस्तों दोनों देश एक दूसरे के मिलिट्री बेसिस का इस्तेमाल कर सकते हैं कभी भी अगर China के अगेंस्ट जरूरत पड़ी। Australian prime minister Scott Morrison ने जनवरी 2020 के अंदर इंडिया आना था, लेकिन उनके वहां पर जो बुश फायर यानी कि जंगलों में जो आग लगी थी उसकी वजह से उन्हें अपना दौरा कैंसिल करना पड़ा। लेकिन वे वर्चुअल मीटिंग के जरिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के साथ में मीटिंग में हिस्सा ले चुके हैं कई बार, और साथ ही उन्होंने इंडिया को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट बताया है उनके लिए, स्पेशली इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर स्टेबिलिटी लाने के लिए। और दोस्तों एक कारण ये भी है कि China का हमारे साथ स्टैंड ऑफ चल रहा है, वैसा ही ऑस्ट्रेलिया के साथ भी है, क्योंकि दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने जब कोरोना वायरस फैला था तो उन्होंने कहा था कि China की जांच होनी चाहिए और पूरे इंटरनेशनल ग्रुप को आगे आना चाहिए और इसके ऊपर काम करना चाहिए। तो उसके बाद से उसके रिलेशन China के साथ में ख़राब हो गए। और जब इंडिया ऑस्ट्रेलिया की वर्चुअल बायलैटरल समिट हुई थी तब फैसला किया गया था कि अमेरिका के साथ जैसे हम मीटिंग करते हैं वैसे ही टू प्लस टू डायलॉग हम करेंगे, हमारे फॉरेन और Defence सेक्रेटरीज आपस में बैठेंगे और बात करेंगे, और एक म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट के ऊपर भी साइन किया गया था Defence कोऑपरेशन के लिए। और दोस्तों China की अगर पूरी दुनिया को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है तो वो है क्रिटिकल मिनरल्स के लिए जो China के अंदर पाए जाते हैं, और इंडिया को भी इसकी ज़रूरत है। लेकिन आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलिया भी एक बहुत बड़ा हाउस है इन रिच क्रिटिकल मिनरल्स का, जो और कहीं भी नहीं पाए जाते, तो इंडिया को वो सारी चीज़ें ऑस्ट्रेलिया से मिल सकती है और उसे China पर डिपेंड नहीं रहना पड़ता। और इसके अलावा दोनों देशों की नेवी का भी आपस में कोऑपरेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। और साथ ही दोस्तों 1986 से इंडिया ने ड्राफ्ट दे रखा है comprehensive convention on international terrorism यानी सीसीआईटी, और इसके ऊपर कहा गया है कि टेररिज्म की एक परिभाषा होनी चाहिए। और अब दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने भी इसका समर्थन किया है और कहा है कि इसकी डेफिनेशन होनी चाहिए और यूएन को इसके ऊपर काम करना चाहिए। और उसके बाद अक्टूबर में दोस्तों इंडिया ने एक बहुत बड़ा फैसला किया था कि मालाबार एक्सरसाइज के अंदर ऑस्ट्रेलिया भी ज्वाइन करेगा, और साथ ही जो क्वाड ग्रुप बनाया हुआ है ऑस्ट्रेलिया उसका मेंबर कंट्रीज है, तो ऐसे में दोस्तों अब वो इस मालाबार ड्रिल के अंदर भी हिस्सा ले रहा है। और इस मालाबार ड्रिल से दोस्तों China बहुत ही एनोय होता है, उसे लगता है कि यह सारी प्रेपरेशन वार ड्रिल उसके अगेंस्ट की जा रही है। तो ऐसे में अब ऑस्ट्रेलिया का भी उसके अंदर शामिल हो जाना, जिसके साथ उसकी दुश्मनी अभी बढ़ ही रही है, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्टेप है इंडिया की तरफ से और China के लिए ये बहुत ही दुखद है। इसके अलावा दोस्तों अगर ट्रेड की बात करें तो इंडिया एक बहुत बड़ा पार्टनर है ऑस्ट्रेलिया के लिए। अगर टू वे ट्रेड की बात करें तो last year 30 billion Australian dollar ये रहा था, जबकि China के साथ यही 200 बिलियन डॉलर है। तो इंडिया की अब China के ऊपर डिपेंडेंस कम करी जा रही है और इसके अलावा दूसरे देशों पर इंडिया ज़्यादा निर्भर रहना चाहता है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो दूसरे देशों के नागरिक हैं तो इंडिया के नागरिक दोस्तों कम से कम सात लाख वहां पर है, जो उसकी सोसाइटी के अंदर बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट दे रहे हैं और अपना कंट्रीब्यूशन भी दे रहे हैं। और 2019-20 के अंदर अड़तीस हजार और इंडियन ऑस्ट्रेलियन सिटीजन बन गए और ये दिनों दिन बढ़ता ही जा रहा है। और टूरिज्म में भी दोस्तों ऑस्ट्रेलिया को सबसे ज़्यादा इनकम इंडियन टूरिस्ट से ही हो रही है। और इसके अलावा जहां तक दोस्तों एक स्पोर्ट की बात करें क्रिकेट की, तो ये दोनों कंट्रीज के अंदर बहुत ही लोकप्रिय है और अभी भी दोस्तों इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में टेस्ट मैच चल रहा है, तो इसके थ्रू भी बहुत से टूरिस्ट एक दूसरे के देशों में आते जाते रहते हैं। तो ओवरऑल कहने की बात यह है कि इंडिया ने एक नया दोस्त कमाया है और वो भी दोस्तों उस समय पे जब China के साथ उसकी दुश्मनी चल रही है। पड़ोसी देश पाकिस्तान की बात करें तो वो केवल टेररिज्म पैदा कर रहा है और दिनों दिन अपने मित्र खोता जा रहा है। धन्यवाद, जय हिंद।